नमस्ते। आप सभी से अनुरोध है कि कृपया हमारे चैनल को लाइक करें, हमारे वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को शेयर करें। Rahul Gandhi एक बार फिर से चर्चा में है। अब Rahul Gandhi बहुत समय तक यदि चर्चा में ना आए तो फिर लोगों को आश्चर्य होने लगता है कि वो क्यों चर्चा में नहीं है। लेकिन इस बार वो Diwali मनाने के कारण चर्चा में है। जी हाँ, आपको पता है कि दीपावली पे हम क्या करते हैं। दीपावली के दिन हम लक्ष्मी पूजन करते हैं। देखिए, माता लक्ष्मी का अवतरण हुआ था इस दिन। समुद्र मंथन में वरुण देवता जो थे वो माता लक्ष्मी को लेके आए थे और उन्होंने विष्णु जी का वरण करवाया था माता लक्ष्मी से। तो ये लक्ष्मी पूजन का इतिहास है कि साहब लक्ष्मी पूजन इसलिए किया जाता है। और दीप जलाए जाते हैं वो इसलिए कि इसी दिन भगवान राम जो थे वो आए थे अयोध्या लंका विजय करके, तो लोगों ने वहाँ उनके आगमन के <clears throat> उनके वेलकम के लिए, उनके स्वागत के लिए दीपों से पूरी अयोध्या को सजा दिया था। उसी दीपावली का आजकल आप देखते हैं कि सरयू नदी के तट पर हर वर्ष दीपों की अवली सजाई जाती है और इस बार तो 25 लाख दीप जलाए गए। तो ये सभी को लगभग पता है। उसके अलावा कुछ तांत्रिक होते हैं, तो तंत्र के लिए कार्तिक अमावस्या का बड़ा महत्व होता है। तो तंत्र साधना यदि करनी हो तो आप श्मशान में जाके और तंत्र साधना करते हैं। लेकिन भाई Rahul Gandhi ने कमाल कर दिया। Rahul Gandhi ने पहली बार आप ये देखें कि साहब के भगवान शिव के नटराज स्वरूप के आगे मोमबत्ती जलाई। हाँ जी, मोमबत्ती। और मोमबत्ती जला के उन्होंने स्वागत किया दीपावली का, और वो भी नटराज स्वरूप के सामने। तो हम सब लोग सोच रहे थे कि भाई ऐसा है कि Rahul Gandhi जी कोई कार्य इस प्रकार का करते हैं तो उसमें कोई गूढ़ रहस्य अवश्य होगा, क्योंकि आपको पता है कि वो तो बार-बार जो है वो बात करते रहते हैं, अभय मुद्रा, अभय मुद्रा। तो, तो शिव जी की अभय मुद्रा, तो भाई शिव जी अभय मुद्रा, तो भाई शिव जी की अभय मुद्रा की बात करते हैं, लेकिन वो जो नटराज स्वरूप का है ना, वो पूरा वर्णन जब मैंने फिर से ध्यान दिया कि भाई ये, ये जो नटराज स्वरूप है इसमें क्या प्रतीक हैं, क्यों Rahul Gandhi जो हैं उन्होंने दीपावली के दिन नटराज की मूर्ति के सामने, अच्छा वो भी मूर्ति कैसी थी, वो मूर्ति जो आती है ना, जो आपके क्या बोलते हैं उसको, सूविनियर वाली, उस सूविनियर वाली मूर्ति जो वरांडे में रखी गई थी, उस वरांडे वाली मूर्ति के ऊपर उन्होंने ये जलाई। ऐसा नहीं कोई उनका पूजा घर हो, आज तक किसी ने Rahul Gandhi का पूजा घर तो देखा नहीं है। मुझे नहीं लगता कि वो पूजा करते भी हैं, वो तो मोमबत्ती जलाते हैं। आपको पता है मोमबत्ती कौन लोग जलाते हैं, तो वो मोमबत्ती ब्रांड है। तो मोमबत्ती ब्रांड Rahul Gandhi ने मोमबत्ती जलाई Nataraj की एक मूर्ति के सामने, जो कि सुविनियर वाली मूर्ति थी, उसके सामने जलाई। चलिए ठीक है, लेकिन जब मैंने उसकी डीप एनालिसिस की तब मैं समझ पाया कि भाई Rahul Gandhi जो है वो कितना विद्वान आदमी है। अब आप देखिए, अब जरा Nataraj की, की मूर्ति का आप विश्लेषण कीजिए। Nataraj की मूर्ति कैसी होती है, आप देखा होगा कि Nataraj जी के दाहिने हाथ में, ऊपर वाले दाहिने हाथ में डमरू होता है, नीचे वाले दाहिने हाथ में अभय मुद्रा, और जो ऊपर वाला जो बायां हाथ होता है उसमें अंगार होता है, और जो नीचे वाला जो बायां हाथ होता है वो बिल्कुल शरीर के सामने से आके बिल्कुल एक जैसे गणेश जी की जो सूंड होती है उस प्रकार से वो इंगित करता है रास्ता कि भाई ये है रास्ता। और जो उनका बायां बायां पैर है वो उठा हुआ होता है जिस प्रकार से चित्रण होता है, और जो दाहिना पैर होता है वो एक बौने के ऊपर रखा हुआ होता है, उसको बोलते हैं अपस्मार पुरुष। अब ये जो Rahul Gandhi का जो विचार है उससे मैं पूरी तरह से समझ गया कि वो क्या करना चाहते हैं। Rahul Gandhi अपने को अपस्मार पुरुष के रूप में देखते हैं, और वो अपस्मार पुरुष क्या होता है, देखिए अपस्मार पुरुष जो है वो Nataraj की मूर्ति में वो एक अज्ञानी अंधकार में डूबा हुआ पुरुष जो है वो दिखाई देता है। तो इसलिए Rahul Gandhi ने मोमबत्ती जला के ये कहा शिवजी से कि शिवजी कम से कम एक दिन के लिए तो मुझको जो है ये आपने जो इतना बड़ा पैर जो है ये मेरे ऊपर रखा हुआ है, इसको मेरे को थोड़ा सा छोड़ दो तो मैं कम से कम Diwali की रात में तो जाके चारों तरफ अंधकार फैला सकूं। देखिए कितना गूढ़ गहन चिंतन है। आपने कभी नहीं सोचा होगा कि Nataraj की मूर्ति में डमरू का क्या अर्थ है। डमरू जो है वो शब्द है, शब्द से ही सभी की उत्पत्ति है, यह क्रिएशन का सिंबल है। और अंगार क्या है, वो डिस्ट्रक्शन का सिंबल है, संहार का सिंबल है।
अब हमारा जो अपस्मार पुरुष, यानी कि देखिए मैंने प्रतीक आपको बता दिया ना, Rahul Gandhi जो है यहाँ अपस्मार पुरुष हैं। तो Rahul Gandhi का काम है कि ये सारा कार्य जो हो रहा है लगातार, यानी जीवन संचार हो रहा है, जीवन संहार हो रहा है, इसके बीच में लोग जो हैं मोदी जैसे भी आ जाते हैं, मोदी जैसे लोग जो हैं वो यहाँ प्रकाश फैलाने लगते हैं, योगी जैसे लोग आ जाते हैं जो यहाँ पूरा आप समझिए कि संसार को एक ज्ञान से परिपूर्ण कर देते हैं। ऐसे में Rahul Gandhi का कहना है कि भाई ये जो हमारी जो प्रायोरिटीज़ हैं, जो अज्ञान वाली प्रायोरिटीज़ हैं, उस पर ऊपर कोई ध्यान ही नहीं दे रहा। अब भाई कास्ट सेंसस कैसे होगा जब तक कि अज्ञान का आवरण पूरी इस्टेब्लिशमेंट के ऊपर ना चढ़ जाए, तब तक वो कास्ट सेंसस कैसे कराएंगे। वो ये सोच रहे हैं कि भाई देश को हम एक रखें, वो ये सोच रहे हैं कि देश में हम एकता का पूरा का पूरा करें, संचार करें। वो कह रहे हैं कि कटेंगे तो बटेंगे, वो ये कह रहे हैं कि एक रहेंगे तो नेक रहेंगे, एक रहेंगे तो सेफ रहेंगे, इस प्रकार की बातें कर रहे हैं। तो इसका अर्थ ये हुआ कि भाई वो तो जो है दीपावली के दिन वाकई जो दीप जलाए जाते हैं उस प्रकार से प्रकाश के संचार की बात कर रहे हैं और उस अपस्मार पुरुष को उसी तरह से दबाए रखना चाहते हैं। वो जो है अपस्मार पुरुष वो दबा हुआ है, वो कुचला हुआ है, वो आजकल के पिछड़े दलित इन सब का प्रतीक है अकॉर्डिंग टू हमारा अपस्मार पुरुष यानी Rahul Gandhi. तो Rahul Gandhi जो है उसको लिबरेट करना चाहते हैं और आप लोग जो हैं Rahul Gandhi को सीरियसली नहीं ले रहे। तो भाई आप Rahul Gandhi की भावना समझिए। अब Rahul Gandhi जो है वो पूरे देश में गारंटियां देना चाहते हैं। अब उनकी गारंटी से उनके जो पुरुष हैं खड़गे साहब, वो ही जो है नहीं मान रहे हैं, वो ही उल्टा बोल देते हैं, कहते हैं कि नहीं साहब इन गारंटी से काम नहीं चलेगा। और Rahul Gandhi ने खड़गे जी को बहुत बुरी तरह से डांटा है और ये कहा है कि तुम यदि मुझको पूरी दुनिया में अज्ञान और अंधकार नहीं फैलाने दोगे तो फिर हम इस मोदी से कैसे पार पाएंगे। आप समझ में आया आपकी? Rahul Gandhi का Nataraj की प्रतिमा के सामने मोमबत्ती जलाने के पीछे कितना गहरा रहस्य है, कितना बड़ा वरदान उन्होंने मांगा है शंकर भगवान से। अब ये तो भाई सही बात है ना कि यदि Rahul Gandhi ऐसा नहीं करेंगे तो उनकी पार्टी कैसे चलेगी? आपको पता है कि उनकी पार्टी जो है किन चीज़ों से चलती है। उनकी पार्टी चलती है काम, क्रोध, लोभ, मोह, मद, मात्सर्य, छल, छद्म, अहंकार, अमानवता। ये जो दस गुण है ना, रावण के दस सिर होते हैं, आपको पता है। वो दस सिर जो हैं उनको दस रिपु कहते हैं। अब मैंने जो आपको दस बातें बताई वो वही वो है। तो रावण के दस सिर, अब रावण के दस सिर राम जी काट आए दशहरा के दिन, लेकिन नहीं, ऐसा नहीं होता है। जो हमारा अपस्मार पुरुष है उसमें ये सारी जो दसों विधाएं हैं वो सदैव रहती हैं। इसीलिए Rahul Gandhi ने शिव जी से कहा, Nataraj से कहा कि भाई मैं ही आपका दलित कुचला हुआ, आपके पैर के नीचे पड़ा हुआ कुचला हुआ तो हूँ, तो उनको ये भी डिमांड करना चाहिए कि साहब कि ये क्या गलत तरह से दिखाया गया है, ये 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 बच्चा जो है ये अपस्मार पुरुष इसको कह दिया गया और इसको जो है वो पैर के नीचे दबाए हुए हैं। यही दबा कुचला हुआ है, इसी को बाहर निकाल के चारों तरफ अज्ञान फैलाने के लिए तत्पर हैं हमारे Rahul Gandhi जी। अब ये देखिए, आजकल बाहर नहीं जा रहे हैं, आजकल बाहर जाके ज्ञान नहीं बघार पा रहे हैं, क्योंकि वहाँ यूएस में इलेक्शन चल रहा है, कोई इनकी बात सुनने के लिए तैयार नहीं है। जिन लोगों के पास पहली बार गए थे वो भी कह रहे हैं कि यार तुम्हारे करने से सारा फ़ायदा क्या हुआ, तुम वहाँ सारा उल्टा कर आए। तो भाई इस अपस्मार पुरुष Rahul Gandhi को प्रणाम करें। कोई भी अपस्मार पुरुष को प्रणाम नहीं करता, इन्होंने अपस्मार पुरुष को प्रणाम किया है, तो इनका मान रखें। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।